दोस्तों, इन दिनों संसद भवन के अंदर लगातार भाषण पर भाषण चल रहा है, चाहे वो सत्ता पक्ष की तरफ से भाषण दिया जा रहा हो या विपक्षी दलों के नेताओं की तरफ से भाषण दिया जा रहा हो, यानी कि सांसदों की तरफ से। अब देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार अपने भाषणों पर चर्चा बटोर रहे हैं। सुर्खियां उनकी बहुत ज्यादा हो रही है कि कैसे प्रधानमंत्री ने कांग्रेस के परिवारवाद को धो दिया, कांग्रेस पर बरस पड़े, कांग्रेस को जो है पूरी तरीके से रगड़ दिया, अगला पिछला सब कुछ जो है उन्होंने बता दिया, देश की जनता को समझा दिया। अब कांग्रेस कह रही है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की भाषण सुनकर, उनकी बातें सुनकर वो लोग स्पीचलेस हो गए कि उनके, उनके पास अब कहने के लिए कुछ बचा नहीं है। और यही नहीं, प्रधानमंत्री मोदी भरे सदन में जिस तरीके की चीजें कर गए, उसके बाद तो और ज्यादा उनकी किरकिरी हो रही है विपक्षी नेताओं की तरफ से। अब देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है वो इन दिनों, इन दिनों क्या काफी टाइम से आप लोगों ने भी नोटिस किया होगा कि उनकी जुबान बहुत ज्यादा लड़खड़ा जाती है। वो बोलना कुछ चाहते हैं और बोल कुछ जाते हैं, यानी कि लड़खड़ाहट उनकी जुबान से साफ तौर पर देखने को मिला है। और इस वजह से कांग्रेस के नेता जो है जबरदस्त तरीके से उन्हें क्लिप को निकाल कर ट्रोल करना शुरू कर देते हैं। खैर, बात करते हैं पहले आपको प्रधानमंत्री के झूठ को लेकर कि प्रधानमंत्री ने नेहरू को लेकर झूठ बोला है, ऐसा कांग्रेस के नेताओं का दावा है। कांग्रेस के लोग कहते हैं कि देखिए किस तरीके से देश के प्रधानमंत्री होकर, जी हाँ, इस देश के प्रधानमंत्री होकर वो झूठ पर झूठ, झूठ पर झूठ, झूठ पर झूठ, वो भी संसद भवन के अंदर कह रहे हैं। इससे उनकी विश्वसनीयता जो है, उनकी जो शाख है, उस पर बट्टा लग रहा है। अब आप नेहरू गांधी को लेकर जो झूठ बोल रहे हैं उसका वो एग्जाम्पल और सबूत पेश करते हुए कह रहे हैं कि देखिए नेहरू ने जो किया है इस देश के लिए उसको कोई झुटला नहीं सकता। नेहरू का नाम नहीं बल्कि काम बोलता है इस देश में। आज जो भी 70-75 सालों में देन है वो सब नेहरू का देन है और नेहरू ने जो जो इस देश को दिया है वो शायद ही प्रधानमंत्री कभी दे पाएंगे या आने वाले कोई भी प्रधानमंत्री इस तरीके के कार्य कर पाएंगे। तो ये सब कुछ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर कांग्रेस की तरफ से आरोप लगाए जाते हैं, कहा जाता है। लेकिन कल जब प्रधानमंत्री संसद भवन के अंदर कुछ बोल रहे थे तो वो बोल तो कुछ रहे थे लेकिन वो बोल नहीं पाए और उनकी जुबान जो है वो तुतलाने लगी, लड़खड़ाने लगी। उसके बाद तमाम नेताओं की तरफ से कांग्रेस की वीडियो शेयर करते हुए क्या कुछ कहा है वो सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहूंगी कि ट्रोल किया जा रहा है। नितिन अग्रवाल लिखते हैं कि लाइव विदाउट टेलीप्रॉम्प्टर। ये लिखते हैं कि मोदी जी का जो लाइफ है, मोदी जी की जो स्पीच है वो बिना टेलीप्रॉम्प्टर के क्या होता है वो आप सब देख सकते हैं। वो स्पीचलेस हो जाते हैं, वो सही से शब्दों का उच्चारण भी नहीं कर पाते हैं। ये कांग्रेस के नेता की तरफ से कहा जा रहा है। अब कांग्रेस की प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत वो इसी वीडियो को शेयर करते हुए लिखती है कि अब्बा जब्बा जब्बा, प्रधानमंत्री जो कह रहे हैं और उनकी बातें ना समझकर वो लिखते हैं अब्बा जब्बा डब्बा। अब और एक कांग्रेस के नेता है आ, अनुमन आचार्य वो लिखते हैं, गपड़ सपड़ गप गप, अरे भाई कहना क्या चाहते हो? तो इस तरीके से प्रधानमंत्री की वो तमाम वीडियो क्लिप निकाल कर जो संसद भवन के अंदर दी गई भाषण है उसको निकाल निकाल कर लोग शेयर कर रहे हैं कि प्रधानमंत्री हैं फिर भी वो सही से बोल नहीं पाते हैं बिना टेलीप्रॉम्प्टर के, या फिर उनको शब्दों का जो है भूलने का वो आदत हो गया है, बीमारी हो गई है कि वो भूल जाते हैं। हालांकि दोस्तों इंसान है, इंसान से ही गलतियां होती है, इंसान से ही कभी आप भूल भी जाते हैं, कभी लड़खड़ाहट भी हो जाती है, ये इंसानी फितरत है, कोई भी परफेक्ट नहीं होता। ऐसा मेरा मानना है कि आप किसी की भी मतलब इस तरीके की चीज़ों को लेकर आप मजाक उड़ाने लगे या उस क्लिप को निकाल कर आप शेयर करने लगे, ये गलत है। वैसे ऐसी चीज़ें बीजेपी की तरफ से भी की जाती है, ऐसा नहीं है कि नहीं किया जाता है। अगर कांग्रेस के किसी नेता ने कुछ कर दिया या कुछ बोल दिया या फिर गलती से कुछ शब्द निकल गए तो फिर बीजेपी के आईटी सेल तो मतलब गदर मचा कर रख देते हैं, इतनी गंद मचाते हैं दोस्तों, क्या ही बताया जाए। वैसे भी बीजेपी के आईटी सेल पर कई सारे गंभीर आरोप लगते हैं कि वो सच को झूठ बनाकर किस तरीके से पेश करती है, इसमें वो माहिर है, वो एक्सपर्ट है, और उसी को लेकर ये लोग आपस में एक दूसरे की वीडियो शेयर करते हुए एक दूसरे पर कटाक्ष करते हुए नजर आते हैं। दोस्तों इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।